हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, सर्दियां आते ही ये प्यारा सा पौधा सभी के गार्डन में आपको देखने को मिल जाता है। ये गुलदाउदी का पौधा है। आज मैं गुलदाउदी में फर्टिलाइज़र शेयर डाल रही थी तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करती हूँ। दोस्तों, ये बहुत ही प्यारा विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है और बहुत सारे कलर्स में आता है। हाइब्रिड और देसी दोनों ही वैरायटी में ये पाया जाता है। हाइब्रिड के जो पौधे होते हैं वो लंबाई में थोड़े छोटे होते हैं और देसी वैरायटी जो होती है उसकी जो पौधे होते हैं लंबाई में बहुत लंबे चले जाते हैं। बहुत ही गुच्छे वाले फूल आते हैं, बहुत सारे एक साथ में फूल खिलते हैं। और अभी जैसे सर्दी का मौसम आ गया है तो ये सर्दियों का ही पौधा है और सर्दियों में ये भर भर के फ्लावरिंग देता है। तो आज मैं इसमें क्या क्या फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ दोस्तों, वैसे ये हैवी फिटर प्लांट है, इसको मैं आपको शुरू से बताती हूँ कि इसकी जो है कटिंग से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। इसके हाइब्रिड और देसी दोनों ही वैरायटी जो है वो कटिंग से ग्रो हो जाती हैं। इसको आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। इसको जब लगाने का टाइम होता है तो वो जुलाई अगस्त में आप लगा सकते हैं और सितंबर तक आप इसको लगा सकते हैं। उसके बाद इसमें जो है सितंबर के बाद में इसमें कलियां बनना शुरू हो जाती हैं। अगर आप जुलाई अगस्त में लगा लेते हैं तो सितंबर में आपका जो पौधा है वो कलियाँ बनाना शुरू कर देगा और बहुत ही ईजी केयर होता है। जब आप इसकी मिट्टी बनाएं तो ये ध्यान रखिए कि इसकी मिट्टी में कंपोस्ट की मात्रा ज़्यादा मिलानी है, क्योंकि अगर कंपोस्ट की मात्रा मिलाते हैं तो इसकी जो है ग्रोथ शुरू से ही अच्छी होगी। और अगर आप कटिंग से या बीज से लगाते हैं तो उस टाइम पे इसको जो तेज़ धूप होती है उससे बचाना है, और अगर बारिश होती है जुलाई अगस्त में तो आपको बारिश से बचाना है, नहीं तो आपका जो पौधा होगा वो ख़राब हो जाएगा। इसका इस बात का ध्यान रखना है। जैसे ही सितंबर आता है तो तीन से चार घंटे की आप इसको धूप में रख सकते हैं। बस पानी बारिश से बचाना है और तेज़ धूप जो पूरे दिन की धूप होती है उससे बचाना है, तो आपका जो पौधा है बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। जैसे मैंने बताया कि हैवी फिटर प्लांट है और सर्दियों का बहुत ही प्यारा फूल है, तो सर्दियों में इसको धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं सर्दियों के उन वो धूप में ही खिलते हैं, तो कम से कम आपको पूरे दिन की धूप दिखा सकते हैं। अगर आपके घर में पूरे दिन की धूप आती है तो बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा ये। अगर पूरे दिन की धूप नहीं आती, कम से कम चार से पाँच घंटा या पाँच से छः घंटा दिखाना बहुत ज़रूरी है। और सर्दियों में जो है इसको पानी की भी बहुत कम ज़रूरत पड़ेगी, आप ध्यान रखिए पानी का। और जब मिट्टी सूख जाए इसकी तभी आपको पानी देना है। देखिए, मैंने बहुत सारे पॉट्स में इसको लगा के रखा हुआ है और इसके लिए बहुत बड़े पॉट की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप प्लास्टिक के डब्बों में जो हमारे किचन से ऑयल के केन निकलते हैं उनमें भी लगा सकते हैं। और सभी में देखिए अभी कलियां बन रही हैं क्योंकि ये नवंबर चल रहा है, अब इनकी फुल ग्रोथ हो चुकी है। और इनको बोसी बनाने के लिए पिंचिंग करता करते रहना चाहिए। जैसे जैसे इनकी ग्रोथ होती है जुलाई अगस्त में, तो आप अगर पिंचिंग करते हैं तो उनकी जो ग्रोथ होती है वो जो है फैल जाते हैं, बुशी बन जाते हैं। इस तरह से इनको पिंचिंग करना है। जब कलियां बननी शुरू हो जाती हैं अक्टूबर में तो कभी भी पिंचिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अक्टूबर का टाइम इनके कलियां बनाने का टाइम होता है। ये पौधा जो एक बार खिलता है तो ये कम से कम ढाई महीने तक इसके फूल इसमें बने रहते हैं। और खिलने में ये काफ़ी टाइम लगाता है, कम से कम पंद्रह बीस दिन या एक महीना इसको खिलने में लग जाता है। और इसकी जो खिलने की रफ्तार होती है वो थोड़ी कम होती है, धीरे धीरे खिलता है ये। और मैंने अधिकतर जो मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने ये देखा है कि एक एक साथ में बहुत सारे फूल खिलते हैं। ऐसा नहीं कि एक फूल खिल गया और तब बहुत दिन बाद दूसरा खिल रहा है, तो ये ऐसा लगता है कि एक दूसरे का इंतज़ार कर रहे हैं कि एक खिलेगा हम साथ में खिलेंगे, ऐसा वाला इनका मैंने देखा है कि ये साथ में खिलते हैं। और जब ये खिलते हैं तो काफ़ी सुंदर लगते हैं, एक साथ में बहुत सारे फूल खिलते हैं। दोस्तों अगर आपको ज़्यादा इनसे फ्लावरिंग लेनी है तो जब इनको इनकी जैसे फूल पूरे खिल जाते हैं ना, और इनका जो कुछ दिन के बाद इनकी चमक जो है कम हो जाती है, जैसे एक हफ्ता दस दिन में आप देखेंगे इसकी चमक कम हो जाती है, तो आपको उनके फूलों को कट करना चाहिए। हम लोग नहीं कट करते हैं क्योंकि देखने में हमें अच्छे लगते हैं तो हम कट नहीं करते हैं। कट करने से क्या होगा कि आपको और ज़्यादा फ्लावरिंग मिलेगी। जहाँ से आप कट करेंगे वहाँ से मल्टीपल ब्रांचेज निकल आती हैं और उनमें फिर से फ्लावरिंग हो जाएगी। तो इस तरह से अगर आपको ज़्यादा फूल लेने हैं तो उनके जो खिले हुए फूल हैं कुछ दिन के बाद इनको कट कर देना है। वैसे तो ये ढाई महीने दो महीने तक अपने पौधे पे बने ही रहते हैं, देखने में भी अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा फूल लेने हैं तो कट करना पड़ेगा। दोस्तों ये मेरा देखिए अभी का है, मैंने जो आपको स्टार्टिंग में दिखाया था उससे पहले भी जब कलियां नहीं बनी थी तो भी मैंने एक वीडियो डाली है इसकी, और अब ये फूल खिल चुके हैं इतने, और ये सारे ही मैंने कटिंग से लगाए हुए हैं। और कटिंग से आप भी इनको लगा सकते हैं, एक कटिंग से हज़ारों पौधे बन जाते हैं और नीचे से इनमें बेबी प्लांट भी निकलते रहते हैं, उनको भी आप डिवाइड कर सकते हैं। और छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी लग जाती है और इसको आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। बस इसकी रिक्वायरमेंट यही होती है कि इसको खाद अच्छी चाहिए होती है, क्योंकि ये हैवी फिटर प्लांट है, इसको बहुत सारे इसकी फ्लावरिंग होती है, तो हैवी फिटर प्लांट है। पंद्रह दिन में कोई ना कोई खाद आपको देनी चाहिए। इसमें पंद्रह दिन में मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट डाल देती हूँ। जैसे पौधे, जैसे आपका गमला है, जैसे छोटा है तो कम डालिए, अगर बड़ा गमला है तो उसमें ज़्यादा डाल दीजिए, जैसे एक मुट्ठी, दो मुट्ठी, तीन मुट्ठी, ऐसे गमले के हिसाब से आपको डालनी है। और पंद्रह दिन में कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको देना है, जैसे चाय की पत्ती का लिक्विड फर्टिलाइज़र, बनाना पील का फर्टिलाइज़र और ओनियन पील। और जैसे हम लोग किचन में दाल और चावल धोते हैं ना और सब्जियां धोते हैं, उसका पानी भी आप डाल सकते हैं। बस ध्यान आपको ये रखना है कि इसमें जो है आपको ज़्यादा पानी नहीं डालना है। मिट्टी बनाते समय आपको ये ध्यान रखना है कि जब इसकी आप मिट्टी बनाएंगे तो उसमें कंपोस्ट की मात्रा अच्छी डालनी है, जैसे कि आधा आधा मतलब जैसे आधा भाग आपको मिट्टी डालनी है और आधे से थोड़ा सा कम भाग जो है वो आ, आपको कोई भी खाद लेनी है, जैसे वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद लेनी है, और साथ में थोड़ी सी रेत की मात्रा डालनी है, सैंड की मात्रा, जिससे मिट्टी भुरभुरी रहेगी और आपका जो पानी है गमले में रुकेगा नहीं। और जब गमला आप लेते हैं तो उसके ड्रेनेज अच्छे होने चाहिए। एक जो प्लास्टिक के गमले होते हैं उनमें आपको चार पांच ड्रेनेज बनाने हैं, जिससे कि मिट्टी मतलब गीली ना रहे, पानी जैसे ही हम डालें तो वो निकल जाए। और मिट्टी में मॉइस्चर बनाना इसको अच्छा लगता है, लेकिन मिट्टी जब गीली हो जाती है तो ये आपका पौधा ख़राब होने लगेगा। तो इसलिए जाड़ों में पानी का भी विशेष ध्यान देना पड़ता है। और धूप में तो रखना मैंने जैसे बताया कि बहुत ज़रूरी है। और पंद्रह दिन में आपको कोई न कोई खाद देनी है। अभी से अक्टूबर से इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। अक्टूबर में मेरी जो ये प्लांट है इनमें कलियां बनना शुरू हो गई थी और अभी तक मतलब पंद्रह बीस दिन जैसे मैंने बताया इनको खिलने में लगता है। अब ये पूरी तरह से खिल चुके हैं। देखिए कुछ कुछ खिल रहे हैं लेकिन अधिकतर खिल चुके हैं। और खिलने के बाद में आपको इनको निकाल भी देना है। ये वाला पौधा जो मैंने आपके साथ शेयर किया था मैंने नया लिया है और इसके में देखिए बहुत एक ही फूल खिला हुआ था। मुझे कलर मुझे समझ में आ गया था कि वाइट कलर है। अभी देखिए कितने सारे फूल खिल गए हैं और कलियां बन गई हैं। एक और मैंने पौधा लिया येलो वाला, और ये और जितने भी आपको हाइब्रिड दिखा रही हूँ और देसी मेरा ये पिंक वाला जो है पुराने ही मेरे फूल हैं। दोस्तों मैंने बहुत सारे पॉट्स में गुलदाउदी को लगा दिया था क्योंकि इसको लगाने के लिए आपको बहुत बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, छोटे छोटे पॉट में भी चल जाता है और काफ़ी सुंदर लगता है। बस आपको थोड़ा पानी का और खाद का ध्यान रखना पड़ता है। बरसात में आपको इसको पानी जो बारिश होती है ना उससे बचा के रखना है और गर्मियों में भी वो सेमी शेड एरिया में रखना होता है। तो ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। और टाइम टू टाइम इसको खाद देना है। कोई भी मैंने जैसे बताया कि लिक्विड खाद भी दे सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। अगर फंगस लग जाती है तो आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं या कोई आपके पास बाज़ार का लिक्विड है तो वो स्प्रे कर सकते हैं। आजकल आपको फंगिसाइड के तौर पे आपको राख भी मिल जाएगी। अगर राख राख का भी आप स्प्रे भी कर सकते हैं और राख को ऊपर से ऐसे छिड़क देंगे तो भी आपको आ, उसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो राख का भी यूज़ करिए और फंगिसाइड का भी यूज़ कर सकते हैं मार्केट वाला। और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप हल्दी का यूज़ करिए। मिट्टी में हल्दी मिला दीजिए, मिट्टी भी एसिडिक बनती है और हल्दी एंटीसेप्टिक का काम भी करती है। अगर आपके पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं तो पिंचिंग कर दीजिए और बुशी भी बन जाएगा और फूल भी आना शुरू हो जाएंगे। देखिए मैंने पिंचिंग किया था शुरू में तो इन पौधों में फूल नहीं आ रहे थे, तो अभी देखिए इनकी ग्रोथ कितनी ज़्यादा हो गई है। एक मतलब एक बार पिंच करने से चार पांच ब्रांचें आ गई हैं। तो इस तरह से आपको बोशी बनाना है पौधे को। आ, ये पिंचिंग तब करनी है जब आपके पौधे में कलियां नहीं आती हैं, जैसे अगस्त सितंबर के महीने में या फिर अगस्त में जैसा आप, आपका पौधा ग्रोथ कर लेता है तो उसके बाद में। आज मैं जो फर्टिलाइज़र शेयर कर रही हूँ वो है चाय की पत्ती का लिक्विड फर्टिलाइज़र और ओनियन पील और गार्लिक पील को मैंने भिगा दिया था चौबीस घंटे के लिए और उसमें मैंने एक चम्मच जो है चाय की पत्ती डाल दी थी। जो ओनियन पील होता है उसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा अच्छी होती है और जो चाय की पत्ती होती है उसमें भी नाइट्रोजन की मात्रा भरपूर होती है और मिट्टी को एसिडिक भी बनाता है। तो आप ओनियन पील और इसका जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है चौबीस घंटे के लिए भिगा दीजिए इनके छिलकों को और चौबीस घंटे के बाद में डाइल्यूट करके आप अपने पौधे में दे सकते हैं। और ये जो है ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। पंद्रह दिन में आपको कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने पौधे को देना है और अच्छी खाद भी देनी है, जैसे वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद, दोनों ही काफ़ी अच्छी हैं हमारे पौधे के लिए, जिससे हमारी जड़ें भी मजबूत बनती हैं और उनमें फूल भी काफ़ी अच्छे आएंगे।
दोस्तों, पानी देने में ध्यान रखिए कि पानी जब फूल खिल जाते हैं तो उसके ऊपर से आपको कभी भी पानी नहीं देना है। इससे क्या होगा कि आपके फूल जो हैं उनमें पानी रह जाएगा, मॉइस्चर रह जाएगा और आपके जो फूल हैं वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगे। कोशिश करिए कि साइड से ही पानी दीजिए पॉट में। अगर आप ऊपर से पानी देते हैं तो आपके पौधे जो फूल हैं बहुत जल्दी ख़राब होने लगते हैं, गीले गीले रहेंगे क्योंकि इतनी जल्दी सूख नहीं पाते हैं, मॉइस्चर बना रहता है तो वो पौधे फूल जो हैं बहुत जल्दी मुरझाने लगते हैं, सड़ जाते हैं। रेत मिलाने का ये फ़ायदा होता है, देखिए मिट्टी कितनी भुरभुरी है, रेत अगर डालते हैं तो काफ़ी अच्छी रहती है। जो मिट्टी हमारी टाइट हो जाती है तो पौधे की ग्रोथ भी रुक जाती है और हमारे पौधे में फ्लावरिंग भी नहीं होगी और ग्रोथ भी रुक जाएगी। इसलिए मिट्टी को हमेशा हल्का बनाना चाहिए, सैंड की मात्रा डालनी चाहिए। और अगर आप मिट्टी में जैसे चाय की पत्ती है, ओनियन पीलर डालते रहेंगे तो मिट्टी हमेशा हल्की रहेगी, क्योंकि मिट्टी को एसिडिक बना के रखते हैं। एसिडिक मिट्टी कभी भी टाइट नहीं होती है। इतनी देखिए ग्रोथ हो रही है मेरी गुलदाउदी की, छोटे छोटे पॉट में मैंने लगा के रखी हैं और ये सारे ही मैंने एक पौधे से कटिंग तैयार करके बनाए हैं। इनमें मल्टीपल जो है बेबी बेबीज़ भी आते रहते हैं, तो उससे भी आप डिवाइड कर सकते हैं। और इसके बाद में ये पूरे साल आपके सालों साल ये रह जाता है। मेरे परमानेंट प्लांटे हैं ये जितने भी मैंने लिए हैं।
दोस्तों, जानकारी अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आप वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। चैनल पर बने रहिए।